नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत बहुत स्वागत है सुबह सुबह की पावन वेला jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ Acharya Santoshi. आप देख रहे हैं एक सत्य से भरपूर कार्यक्रम, जोश से भरा हुआ कार्यक्रम jyotish disha. करवा चौथ की बहुत बहुत शुभकामनाएं समस्त सुहागन माताओं बहनों को। परमात्मा आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें। भगवान शिव शंभो समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें। भगवान श्री गणेश, मां पार्वती आपके सुहाग को अमर करें। आप सदा सुहागन रहें, सदा प्रसन्न रहें, खुशियां आपके दरवाजों को चूमती रहें। ऐसी हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं, आदिशक्ति जगत जननी से प्रार्थना करते हैं, प्रकृति से प्रार्थना करते हैं। आप सब हमारे परिजन हैं, आप सब हमारे कुटुंब के लोग हैं, आप सब हमारे परिवार के लोग हैं। इसलिए ये समस्त आशीष हम अपने हृदय से, हृदय की अनंत गहराइयों से आप सब की तरफ प्रेषित करते हैं, भेजते हैं। भूख नहीं लगेगी अगर हमारी वीडियोस देखती रहेंगी आप लोग, तो ज़्यादा <laughs> परेशान मत रहिएगा आप सब। चलिए बताते हैं आज का पंचांग, इसके बाद पूरे दिन का हाल। और अगर आपका जन्मदिन 8 अक्टूबर को है, अर्थात आज आपका Happy Birthday है, तो ऐसे में पूरा वर्ष कैसा बीतेगा और पूरे वर्ष को अति शुभ बनाने के लिए उपाय क्या करें। किसी एक खास भाग्यशाली का आज मेल सेलेक्ट हुआ है, वो पुरुष है, महिला है, लड़का है, लड़की कौन है, ये तो रहस्य रहेगा, बस थोड़ा सा इंतजार करिएगा। कार्तिक माह कृष्ण पक्ष चतुर्थी तिथि, यद्यपि 4 बजे तक तृतीया है, लेकिन उसके बाद चतुर्थी लग जाएगी। और इसमें चूंकि चंद्रोदय का विशेष महत्व है, इसलिए करवा चौथ आज ही है। करक चतुर्थी भी कहते हैं, गणेश संकष्ट चतुर्थी। और चंद्रोदय का समय हमने अपने वीडियो में बताया हुआ है, वैसे आठ बजकर अड़तीस मिनट तक लगभग एवरेज में। चंद्रमा मेष राशि में लगभग शाम तक रहेगा। और चंद्रमा के बाद बाकी ग्रहों का हाल भी जान लीजिए आप। सूर्य बुध कन्या राशि में, तुला का बृहस्पति, शनि वृश्चिक राशि में, मकर का केतु, मेष का चंद्र, राहु खास तौर पर कर्क राशि में, और मंगल शुक्र अभी भी सिंहस्थ ही हैं। इन्हीं ग्रहों पर आधारित आपके पूरे दिन का हाल, दैनिक राशिफल और सबसे सटीक भविष्यवाणी आप तक पहुंचा रहे हैं।
मेष राशि, चंद्रमा की स्थिति आपकी राशि में होने के कारण आज खर्चे की अधिकता रहेगी। उपहार लेकर के कुछ पत्नी को जरूर जाइएगा। आज हम ये भी आपको बता देते हैं कि राशिगत तरीके से नवमेश के आधार पर आप अपनी पत्नी को क्या दें कि पत्नी आपसे सदा प्रसन्न रहे। देखिए, आज स्त्री जो सिर्फ देती है, त्याग, तपस्या, सुख, प्रेम, संपन्नता, वैभव, सब कुछ न्यौछावर कर देती है हर किसी के लिए, बहन के रूप में, पुत्री के रूप में, पत्नी के रूप में, मां के रूप में, जितने भी रिश्ते हैं। इसीलिए स्त्री को सबसे महान कहा गया है, क्योंकि देने वाला कभी छोटा नहीं होता, बहुत बड़ा होता है और बहुत बड़े कलेजे का काम है, जिगरा चाहिए। तो आज आप सब संकल्प करिएगा कि कुछ खास आपको देना है। राशिगत क्या बताएंगे, हम एक उपाय सबके लिए बता देंगे कुछ विशेष आज करवा चौथ स्पेशल, जो दायित्व पुरुष वर्ग, पुरुष वर्ग या पति वर्ग निभाएगा अपनी पत्नी के लिए। तो आज मेष राशि वालों के लिए खर्च की अधिकता रहेगी और खास तौर पर आज हो सकता है कि कुछ दोपहर के बाद कुछ मामलों को लेकर के मनमुटाव की स्थिति कुटुंब में बन जाए, उस पर आपको विशेष ध्यान देना है। पंचमस्थ मंगल शुक्र की स्थिति प्रेम सौहार्द की वृद्धि तो करेगी ही। शुभ रंग आपके लिए आज पीला रहेगा और भाग्य प्रतिशत आपका सत्तर। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन बेहद खास रहने वाला है, क्योंकि आज बहुप्रतीक्षित कार्य आपका बनेगा। आपके जीवन में आज जो कुछ भी स्थिति रही होगी अधूरी, उन समस्त स्थितियों को आप पूरी कर सकते हैं। आज के दिन वृषभ राशि वाले किसी को प्रपोज ना करें तो बेहतर है, अन्यथा मामला गड़बड़ हो सकता है। वृषभ के लिए शुभ रंग आज सफेद रहेगा और भाग्य प्रतिशत सत्तर। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले आज के दिन पराक्रम स्थान पर आपके मंगल शुक्र है तो बड़ा मेहनत करना पड़ेगा और इस मेहनत का आपके लिए सुखद परिणाम भी आने वाला है। मिथुन राशि वालों के लिए आज के दिन प्रशासनिक कार्यों में जीत मिल रही है। नए मकान या वाहन की प्राप्ति के भी संकेत मिलते हैं। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी है और भाग्य प्रतिशत पैंसठ। कर्क राशि। कर्क राशि वाले आज उहापोह की स्थिति से बाहर आएंगे, विचलन से बाहर आएंगे। आज के दिन आपका भ्रम टूटेगा, मायाजाल से बाहर आएंगे। राहु आपकी राशि में चल रहा है, लिहाजा थोड़ा सा अपनी वाणी पर अंकुश रखिएगा। घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। शुभ रंग आपके लिए आज के दिन सफेद, भाग्य प्रतिशत बासठ। मिथुन राशि, माफ कीजिएगा, सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए राशि में ही मंगल शुक्र की स्थिति किसी बहुप्रतीक्षित कार्य को आज संपन्न करवा देगी। रुका पैसा चल के वापस आएगा। किसी को प्रपोज कर सकते हैं। आज से अच्छा दिन क्या रहेगा? ऐतिहासिक दिन करवा चौथ। तो बहुत दिनों से अगर आप हृदय में अपने मन की बात को रखे थे तो आज इसको आप बोल डालिएगा। सिंह राशि वालों के लिए आज के दिन यात्रा अवॉइड करने का है, चोट चपेट की संभावना है। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया सैफ्रॉन और भाग्य प्रतिशत साठ। कन्या राशि। सूर्य बुध आपकी राशि में आज आपके व्यक्तित्व को चमकदार बना रहे हैं। पति आज आप पर न्यौछावर रहेंगे और पत्नी भी आज आप पर न्यौछावर रहेगी। बड़ा प्यारा सा आज मौसम और माहौल नजर आएगा। विदेश से कोई अप्रिय समाचार आपको परेशान कर सकती है, विचलित कर सकती है, उस पर आपको संयम रखना होगा, ध्यान देना होगा। शुभ रंग कन्या राशि वालों के लिए हरा और भाग्य प्रतिशत अस्सी। तुला राशि। बृहस्पति बहुत मजबूत स्थिति में आपकी राशि में है। बाहरी समस्त कार्यों को आज आप संपादित कर सकते हैं। रुके पैसे को वापस पाने का प्रयास कर सकते हैं अगर कहीं आपका पैसा ब्लॉक है। धन आपके पास आज आएगा, आपका व्यापार आज चलेगा। व्यापार को कुछ विस्तार देना चाहते हैं तो उसके लिए भी समय अनुकूल है। शुभ रंग आपके लिए पीला और भाग्य प्रतिशत तिरसठ, सिक्सटी थ्री। वृश्चिक राशि। शनिदेव आज आपके लिए कुछ खास सौगात रखे हैं। आप इनाम पाएंगे, पारितोषिक पाएंगे, अवार्डेड होंगे, गिफ्ट मिलेगा। रिश्तेदारों के साथ मेलजोल अच्छा रहेगा। जो रिश्ते कटु थे आज उनको मधुर बनाने का दिन आ गया है। शुभ स्थितियां आपके इंतजार में खड़ी हैं। शुभ रंग आपके लिए आज नीला है और भाग्य प्रतिशत अड़सठ, सिक्सटी एट।
धनु राशि, धनु राशि वाले अहंकार से बचने का प्रयास करें। आज आपके अंदर अहंकार आ सकता है जो कि आपके लिए घातक होगा, शुभ नहीं होगा। धनु राशि वालों के लिए परिस्थितियां प्रतिकूल तो हो रही हैं, लेकिन आप उन पर जीत हासिल कर लेंगे। वाहन खरीदने के लिए विचार किए थे तो वो भी आपके लिए मनोनुकूल रहेगा, शुभ रहेगा। आज वाहन भी खरीद सकते हैं। नए मकान की प्राप्ति के संकेत अच्छे मिल रहे हैं। शुभ रंग धनु राशि वालों के लिए आज बैगनी और भाग्य प्रतिशत छाछठ, सिक्सटी सिक्स। मकर राशि, कुछ दोस्तों से मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। पुराना रिश्ता बिखर सकता है, टूट सकता है, आप उसके कारण रहेंगे। मकर वालों के लिए आज स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, थोड़ा सा अपने आप पर ध्यान दीजिएगा। खासतौर पर शीघ्रता आपके लिए आज घातक है। नए, नई परियोजनाओं पर, नए प्रोजेक्ट पर अभी विचार टाल दीजिए, एक बार कुंडली दिखाकर फिर विचार करिएगा। शुभ रंग आज मकर वालों के लिए सफेद और भाग्य प्रतिशत सत्तर। कुंभ राशि, ठीक है स्थिति, विदेश जाने का प्रयास सफल हो सकता है। आज हर प्रकार से आप जीतने वाले हैं। मंगल शुक्र आपकी राशि को देख करके आपको बल प्रदान करते हैं, लेकिन साझेदारी टूट सकती है, पार्टनरशिप टूट सकता है। वाहन के लिए विचार कर रहे थे तो आज का दिन आपके लिए बेहद अनुकूल है। प्यार मोहब्बत के मामलों में आज का दिन ब्रेकअप भरा हो सकता है, थोड़ा सा अपने आप पर ध्यान दीजिएगा। Santosh Upadhyay motivational channel subscribe करके कुछ वीडियोस मोहब्बत से संबंधित दिया हुआ है, देखना न भूलिएगा। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत अस्सी। अंतिम राशि मीन, ठीक है स्थिति अच्छी है, पेट की दिक्कत परेशान करेगी। मीन राशि वालों के लिए आज ननिहाल पक्ष से कुछ अप्रिय समाचार मिल सकता है। बाएं पांव में चोट की संभावना बन रही है। आंख में भी कुछ दिक्कत हो सकती है। ठीक किस परिप्रेक्ष्य में कहा, धन के मामले में। धन आपके पास चलकर आएगा, धन की चिंता बिल्कुल मत करिएगा, मामला अच्छा है। शुभ रंग आपके लिए आज आ, लाल, रेड, द्वितीयस्थ चंद्रमा, हाँ बिल्कुल ठीक है, रेड रहेगा। और भाग्य प्रतिशत इकसठ। आइए बता ही देते हैं, आज अगर आपका जन्मदिन बनना पड़ रहा है तो आपका पूरा वर्ष कैसा जाएगा। Wish you very happy birthday.
Happy birthday to you.
देखिए, चंद्रमा आठवें में है। जब सूर्योदय हुआ तो उस दौरान चंद्रमा की स्थिति अष्टमस्थ है। तो इस वर्ष का वर्षफल में स्वास्थ्य को लेकर के आप बहुत परेशान रहेंगे। कोई महीना ऐसा नहीं जाएगा जिसमें आपको अपने स्वास्थ्य पर धन ना खर्च करना पड़े। कुछ न कुछ खर्चा, कुछ न कुछ स्थिति, कुछ न कुछ परिस्थिति उठापटक बनी रहेगी। माता पिता भाई बहन के बीच में भी बहुत टकराव की स्थिति रहेगी, बहुत बढ़िया नहीं है। शनि मार्गी होकर के धनु राशि में प्रवेश करने वाले हैं, वृश्चिक में चल रहे हैं। अंक ज्योतिष के हिसाब से भी शनिदेव आपकी, आपके मूलांक के स्वामी हैं और वृश्चिक में हैं, अष्टम से अष्टम में बैठे हैं, तो मेहनत केवल करवाएंगे, फल नहीं दे पाएंगे। तो अगर 8 अक्टूबर को आपका जन्मदिन है तो बहुत अच्छा वर्ष नहीं जा रहा है। हाँ, ऐसे लोग जो विदेशों में हैं, प्रवास में हैं, एनआरआई बन चुके हैं, विदेश में रहने लग गए हैं, वहाँ की नागरिकता ले लिए हैं, उनके लिए ये वर्ष अच्छा रहेगा। कई मामले में, जैसे आप अपने पीआर के लिए आप वहाँ पर अप्लाई करेंगे तो तुरंत फल मिल जाएगा, आपका हो जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आप मकान के लिए सोचे थे तो पश्चिम दिशा में आपको अपना मकान भी मिल जाएगा। अगर आप इस समय अमेरिका में हैं या आप कनाडा में हैं या आप सिंगापुर में हैं, आप यूएई में हैं, गल्फ देशों में हैं, कहीं भी, Qatar, Muscat, Oman, Bahrain, Dubai, Saudi, कहीं पर भी हैं, नेपाल में हैं, भारत के रहने वाले, मूल निवासी भारत के हैं, तो ऐसी जगहों पर विदेशों से जहां जहां से लोग हमसे जुड़े हैं, अगर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, हमारे इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, तो आप खुश हो जाइएगा। आपके लिए अगर आपका बर्थडे आज है तो पूरा वर्ष बहुत अच्छा है। उपाय क्या करें ये जानना अनिवार्य है। उपाय के तौर पर लाल धागे में 108 गांठ लगाकर शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। शिवलिंग अगर आपके आसपास नहीं है, आप विदेश में हैं, मंदिर नहीं है भगवान भोलेनाथ का, तो कोई बात नहीं, 108 गांठ लगाकर अपनी दाहिनी कलाई में, यहाँ दाहिने रिश्त में कहीं पे बांध लीजिए और बांधने के बाद एक दिन रहने दीजिए, मतलब आज आज रहने दीजिए। 9 तारीख को अर्थात कल आप इसको खोल करके किसी पेड़ के नीचे गिरा दीजिएगा। बस इतना सा करिएगा अगर शिवलिंग नहीं है। चलिए बता देते हैं आप सबको आपका खास लकी अक्षर भाग्याक्षर।
मेष के लिए का है, वृषभ के लिए ता, मिथुन के लिए जा अक्षर, कर के लिए डा, सिंह राशि के लिए ढ अक्षर, कन्या के लिए झा, तुला राशि के लिए था अक्षर, वृश्चिक के लिए फा, धनु राशि के लिए ड़ा अक्षर और मकर के लिए भा, कुंभ राशि के लिए छोटी ई अक्षर और मीन के लिए अ। ये खास अक्षर आपके अपने हैं। एक सादे चौकोर कागज पर अपनी कुंडली की मूल साइन चंद्र राशि के अनुसार लाल रंग की कलम अर्थात स्याही से इस अक्षर को लिखिए और अपने पर्स में, पॉकेट में, कहीं पर भी रख लीजिए। पूरे दिन आपके पास रहेगा तो क्या चमत्कार होगा, इसको जानने के लिए आप राशिफल के नीचे दिए गए कमेंट्स को पढ़ा करिए, जहां पर हर कोई अपना फीडबैक देता है कि ये जादुई अक्षर, भाग्याक्षर क्या चमत्कार कर जाता है। कमेंट्स बॉक्स जरूर देखा करिएगा। बारी आ गई है जानने की आज की सक्सेस की। एक चुटकी धनिया किसी पौधे के नीचे गिरा दीजिएगा, पाउडर साबुत है तो साबुत भी गिरा दीजिए। धनिया हर घर में होगा, किचन में। हाँ, कोई अगर बैचलर लाइफ जी रहा है, मतलब अकेले रहता है, टिफिन मंगवाया है, जैसे हमारे कंपटीशन की तैयारी करने वाले बच्चे होते हैं जो पीजी में रहते हैं, हॉस्टल में रहते हैं, या जो मुखर्जी नगर वगैरह में तैयार तैयारी कर रहे हैं, ऐसे लोग, ऐसे भाई बहन हमारे खासतौर पे दोस्त, कुछ सामान रखा करिए, क्योंकि जो राशि नक्षत्र के अनुसार हम बताते हैं सक्सेस की, इसे करना बहुत अनिवार्य है आपके लिए। परिश्रम अपनी जगह है, भाग्य अपनी जगह है। परिश्रम से भाग्य नहीं बदला जाता, भाग्य से परिश्रम मिल जाता है। भाग्य में है तो मेहनत करवा लेगा वो। आपके भाग्य में अगर टाइम से ट्रेन पकड़ना है तो भाग्य आपको प्रेरित करेगा और आप दौड़ेंगे। भाग्य में है ट्रेन पकड़ना, आप लेट हो गए तो ट्रेन भी लेट हो जाएगी किसी न किसी कारण। कई दफा ऐसा भी हुआ कि बिफोर टाइम ट्रेन छूट जाती है, क्या कर सकते हैं आप, भाग्य में नहीं था पकड़ना। तो ऐसे बच्चों को मैं कहूँगा कि आप कुछ सामान वगैरह जो हम रिपीट करते हैं कई बार उपाय में, उसको आप रख लिया करिए। नमक है, सरसों का तेल है, काली मिर्च है, लौंग है, इलायची है, धनिया है, हल्दी पाउडर है, कच्चा दूध है, मिश्री है, ये सब सामग्री अगर रख लेंगे तो बेहतर रहेगा। और एक तुलसी का पौधा भी आप गमले में अपने कमरे में जरूर रखें, जिससे आपकी पढ़ाई की तैयारी में किसी प्रकार की नकारात्मकता को तुलसी के पौधे से दूर किया जा सके। बहुत शुभकामनाएं। चलिए देखते हैं आज का मेल किसका सिलेक्ट हुआ है लकी विजेता में।
तो ये मेल हमारे पास आया है असित के त्रिवेदी। बधाइयां, शुभकामनाएं असित, आपका मेल सेलेक्ट हो गया है और आपकी कुंडली बन चुकी है। इसके आधार पर अब हम आपको बताएंगे आपके विषय में जो आपके प्रश्न हैं। और मेल कुछ इस प्रकार है। नमस्कार गुरुजी, मुझे आपका प्रोग्राम बहुत पसंद आता है, बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। मैं आपका सारे वीडियो यूट्यूब पर देखता हूं और लाइक करता हूं। मैं आपको अब तक 300 से ज़्यादा ईमेल भेज चुका हूं, पर आज तक कोई ईमेल सेलेक्ट नहीं हुआ। हो गया, आशा करता हूं आज सेलेक्ट हो जाए लकी विजेता के रूप में। गुरुजी मेरा डिटेल्स इस प्रकार है। Name Asit Kumar Trivedi, date of birth 12 November 1991, place bracket में डाला है हॉस्पिटल, आगे लिखा है पटना, टाइम 8:45 PM। Question, how is my future, government job, bracket में IAS is there और not, when I will get. चलिए, असित कुमार त्रिवेदी, कुंडली आपकी मिथुन लग्न की है। लग्न में ही केतु की उपस्थिति है। शुक्र आपका नीच राशि में बैठा है, बृहस्पति तृतीयस्थ है, सूर्य मंगल एक साथ हैं, जहां पर सूर्य भी नीच के हैं तुला राशि के, और पंचम में बुध वृश्चिक राशि में छठे में है, राहु सप्तमस्थ है धनु के, शनि चंद्रमा मकर राशि में अष्टम भाव में। भैया कुंडली तो आपकी सरकारी नौकरी की तरफ पूर्ण संकेत दे रही है। आईएएस आप बने ऐसी हम ईश्वर से प्रार्थना करेंगे, लेकिन कुंडली में इतना प्रबल योग नहीं है। नवमांश में भी सूर्य मंगल आपके वर्गोत्तम में है, अर्थात वृषभ में है, यद्यपि मतलब एक साथ वर्गोत्तम में है। नवमांश कुंडली में आपके चारों केंद्र खाली होने के कारण कुंडली को हल्का सा बल कम दे रहे हैं। चंद्रमा शनि एक साथ विष योग बना रहे हैं और लग्नस्थ केतु आपके मन में हमेशा एक डाउट दे करके रहेगा, एक शक दे करके रहेगा, आप बहुत ज्यादा विश्वास नहीं कर पाएंगे। वर्तमान महादशा राहु की चल रही है जो आपके लिए कष्टप्रद रहेगी। पटना में हम 26-27 तारीख के आसपास में पटना रहेंगे। तारीख आपके सामने चल रहा है, अभी थोड़ा सा वेट करिएगा, कार्यक्रम हमारी बात तत्काल तारीख पटना की मिल जाएगी तो पटना में आप मिल लीजिएगा। और इलाहाबाद की तारीख मुकर्रर हो गई है, इलाहाबाद के कुछ अपॉइंटमेंट्स बुक हो चुके हैं। आप इलाहाबाद से हैं तो अपॉइंटमेंट आप फाइनल कर लीजिएगा। पटना then Lucknow then Allahabad, तीनों शहर हम एक साथ कवर करते हुए फिर गाजियाबाद प्रस्थान करेंगे।
इसी अक्टूबर महीने में। तो आप अगर इन शहरों से हैं तो आप तत्काल अपना अपॉइंटमेंट बुक कर लीजिएगा। असित कुमार त्रिवेदी जी, आपके लिए उपाय 22 राहु ग्रह दीप और 22 मंगल ग्रह दीप अविलंब मंगवा लीजिएगा। नहीं मंगवा सकते हैं तो हम आएंगे, तो आप आकर के भी पटना में हमसे ले सकते हैं। और अगर आप दिल्ली में तैयारी कर रहे हैं, जैसा कि आपने मेल में जिक्र तो नहीं किया है, तो आप आकर के गाजियाबाद कार्यालय से हमारे ले सकते हैं। ग्रहदीप आप अपने यहाँ दिल्ली एनसीआर से हैं तो home delivery, cash on delivery आप अपने घर पर भी मंगवा सकते हैं। दिवाली का त्यौहार बहुत करीब है, आप सब महालक्ष्मी ग्रहदीप के विषय में दिए गए नंबर्स पर कॉल करके जानकारी लीजिए और महालक्ष्मी ग्रहदीप अपने घर पर मंगवाइए। हो सकता है कि ग्रहदीप पहुंचने के बाद एक बार हम स्वतः आपसे बात करें और आपको ग्रहदीप प्रज्वलित करने की विधि भी बताएं। बहुत धन्यवाद। करवा चौथ की एक बार फिर से बहुत सारी शुभकामनाएं, शुभाशीष समस्त माताओं बहनों को, समस्त नारी शक्ति को हम शीश झुकाकर प्रणाम करते हैं। आप सब हैं तो तप है और तप है तो प्राप्ति है। इसी शुभकामनाओं के साथ एक छोटा सा उपाय देते हैं। जो पुरुष आज पति के रूप में अपनी स्त्री की तपस्या से प्रसन्न होकर कुछ देना चाहे तो हम एक छोटा सा उपाय बताते हैं। एक लाल रंग का धागा लाइएगा और उस धागे में एक तुलसी की लकड़ी छोटी सी, तुलसी के पौधे की लकड़ी छोटी सी बांध लीजिएगा। और बांधने के बाद आज रात के लिए पत्नी के दाहिनी कलाई में बांध दीजिएगा लकड़ी सहित, एक रात के लिए, बस आज करवा चौथ की रात यहां बांध दीजिएगा। और सुबह इसे निकालकर अपने पर्स में रख लीजिएगा। आप दोनों का स्नेह सदा सर्वदा एक दूसरे के साथ पवित्रता और विश्वास और दृढ़ संकल्प के साथ जुड़ा रहेगा, बंधा रहेगा। और भला क्या चाहिए? तेरा साथ है तो मुझे क्या कमी है, अंधेरे में भी मिल रही रोशनी है। किसी पिक्चर का गाना है, संभवतः चितचोर पिक्चर का गाना है, बहुत अच्छा है। राकेश रोशन, ऋतिक रोशन के पापा इसमें मुख्य कलाकार के रूप में थे, जहां तक मुझे याद आ रहा है। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबके लिए करवा चौथ का यह पावन पर्व भगवान श्री गणेश और भोलेनाथ की कृपा से सदा सर्वदा मंगलकारी रहे। अनुमति दीजिएगा, प्यार बनाए रहिएगा हमारे साथ भी। और हाँ, संतोष उपाध्याय यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नमस्कार।
Acharya Santoshi ji के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.